हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम कंटिन्यू करने वाले हैं हमारा जो चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है sarfaesi. sarfaesi यानी जिसका पूरा बड़ा नाम अगर हम बोले तो Securitisation, Reconstruction of Financial Asset and Enforcement of Security Interest Act two thousand two. ये sarfaesi act आपके CA final लेवल पर इंक्लूड किया गया है सिलेबस के अंदर और ये इस पूरे एक्ट का दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो के अंदर हमने डिस्कशन किया था बेसिक्स के बारे में कि sarfaesi के अंदर Securitisation होता कैसे है, इन्फोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट कैसे किया जाता है और बीच में अगर देखें तो आर एफ ए कैसे होता है यानी कि रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनेंशियल असेट। सारी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हम समझ के आए हैं प्रीवियस वीडियो के अंदर। इस वीडियो के अंदर आज जो हम डिस्कस करेंगे वो है section number three to section number twelve. तीन से लेकर बारह तक इसमें बात की गई है कि एस ए यानी कि Securitisation के लिए रेगुलेशंस क्या क्या है और अगर आप reconstruction of financial asset R F A करना चाहते हैं तो उसके लिए भी रेगुलेशंस क्या क्या है। यानी कि Securitisation करने वाली जो कंपनी है ए आर सी, वो ए आर सी और क्या करती है, उसके अलावा ए आर सी यहाँ पर इन्फोर्समेंट भी करती है किस चीज़ का, वो यहाँ पर फाइनेंशियल असेट का यहाँ पर एक तरीके से वो रिकंस्ट्रक्शन भी करती है। सो आर एफ ए और Securitisation के लिए जो रेगुलेशंस हैं वो ए आर सी करती है, तो ए आर सी के लिए क्या क्या रेगुलेशंस हैं उनको डिस्कस किया गया है तीन से लेकर बारह में। तो आइए डिस्कस करते हैं इन सेक्शंस को और समझते हैं किस तरीके से रजिस्ट्रेशन इनको दिया जाता है, कैंसिलेशन भी हो सकता है, यहाँ पर किस तरीके से रिकंस्ट्रक्शन किया जाता है, कब नोटिस दिया जाता है, क्या क्या पावर्स है, क्या ड्यूटीज है, आर बी आई क्या कर सकती है, ये सब चीज़ें हम इन सेक्शंस में डिस्कस करेंगे। Let's start with section number three to section number twelve, regulations under SARFAESI. Let's start. अब दोस्तों इस चैप्टर में हम जो बात कर रहे हैं वो क्या है, आपको वापस से मैं थोड़ा सा फ्लो में लाने के लिए कुछ चीज़ें बता देता हूँ। हम बात कर रहे हैं Securitisation की एस ए, हम बात कर रहे हैं आर एफ ए के बारे में जिसे हम रफा दफा करना कहते हैं यानी कि reconstruction of financial asset, securitisation. अभी इन दोनों की हम बात करेंगे, ई एस आई की हम बात नहीं करेंगे क्योंकि ई एस आई के लिए अभी ये सेक्शंस नहीं है, सेक्शन नंबर थर्टीन से शुरुआत होगी, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं इन दोनों के बारे में। सर ज़रा ऐसे क्या है बता दीजिए। तो Securitisation होता क्या है असल में, देखिए यहाँ पर एंटिटीज़ को आप ऐसे लिस्ट करिए, बहुत शॉर्ट में बताऊंगा क्योंकि डिटेलिंग हम प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं। बैंक है, बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन यहाँ पर एक असेट लेती है जिसे कहा जाता है सिक्योर्ड असेट, बराबर है। ये जो सिक्योर्ड असेट है या जिसे हम कह सकते हैं फाइनेंशियल असेट है एफ ए, ये फाइनेंशियल असेट जो बैंक के पास में रहता है उसको ट्रांसफर किया जाता है ए आर सी को, asset reconstruction company, reconstruction company या फिर Securitisation कंपनी, कुछ भी बोलिए, तीनों का एक ही नाम है। इन तीनों कंपनी या एक ही कंपनी, तीनों अलग अलग नाम है। ये क्या करती है, ये बैंक के बिहाफ पर ये जो फाइनेंशियल असेट है उसको अपने नाम पर लेती है, सारे राइट्स को ट्रांसफर करती है अपने नाम पर, ठीक है। कैसे करती है? बैंक और ए आर सी के बीच में एक एग्रीमेंट होता है। उस एग्रीमेंट में ये रहता है कि ये जो फाइनेंशियल असेट है वो अब आपके पास जा रहा है। इस फाइनेंशियल असेट को यूज़ करते हुए यहाँ पर सिक्योरिटीज़ इशू की जाती है, डिबेंचर्स इशू किए जाते हैं, बॉन्ड्स इशू किए जाते हैं, किसको? क्यूबीज़ को, यानी कि क्वालिफाइड बायर्स को। और उसके बदले में ये सब सिक्योरिटीज़ इशू होती है तो अंडरलाइंग असेट होता है ये फाइनेंशियल असेट। इस पूरे प्रोसेस को हम Securitisation कहते हैं। तो ये रिकंस्ट्रक्शन फाइनेंशियल असेट क्या होता है? रिकंस्ट्रक्शन फाइनेंशियल असेट यानी कि जो बंगलो हमने सिक्योरिटी के लिए दिया था, अब उसके प्रॉपर्टी के साथ में कुछ ना कुछ खेलना, यानी कि उसको बेचे ना, उससे पहले जितना हो सके उतना रिकंस्ट्रक्ट करना और पैसे निकालने की कोशिश करना, ऐसा ए आर सी करता है। क्या करता है वो? मैनेजमेंट को टेक ओवर करता है। सबसे लास्ट में अगर कुछ नहीं हुआ तो पोजीशन लेता है वो पूरे उस असेट का। मैनेजमेंट को टेक ओवर करने के साथ में वो और क्या करता है, वो यहाँ पर रीशेड्यूलिंग करता है। क्या कि जितना भी असेट है उसके अगेंस्ट में जो यहाँ पर लोन लिया गया है उसको उसके रीशेड्यूल करना, उसके रीपेमेंट को, ठीक है। तो दस साल का है तो पंद्रह साल का बढ़ा देना, और भी तरीके यहाँ पर लीज कर देना प्रॉपर्टी को, इन सब तरीकों को यूज़ किया जाता है रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए फाइनेंशियल असेट के लिए, ठीक है। तो ये दोनों प्रोसेस है जो हमें यहाँ पर सीखी है हमने। अब इन दोनों के लिए जो कंपनी है ए आर सी जिसको फॉर्म किया जाता है उसका रजिस्ट्रेशन कैसे होता है, सबसे पहले सेक्शन थ्री उसके बारे में बात करता है। तो एक बात लिख लीजिए सबसे ऊपर यहाँ पे आपके चेहरे पे भी और यहाँ पर sarfaesi act के ऊपर भी, कि जो भी चीज़ें यहाँ पर गवर्न की जाएगी वो आर बी आई के थ्रू होगी। ए आर सी जो कंपनी बनाई जाती है, एस सी जो कंपनी बनाई जाती है, उसको बनाने वाला कौन होता है? बैंक होता है। उस बैंक को बोला जाता है स्पॉन्सर बैंक, बराबर है। वो स्पॉन्सर रहता है, बनाया उसने है। क्या ये जो कंपनी है सिर्फ इसी बैंक का काम करेगी क्या? नहीं, वो दूसरे बैंक्स का भी काम कर सकती है। आई सी आई सी आई ने बनाया तो एक्सिस भी आएगा, एच डी एफ सी भी आएगा, वो बोलेगा आप ये रिकंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हो, हमारे भी असेट संभाल लो आप ज़रा। तो वहाँ पर दूसरी कंपनीज के साथ में वो प्रॉफिट शेयरिंग में काम करेगी, बट जो उसका स्पॉन्सर है, मेन बैंक जो है जिसने उसको बनाया है, उससे वो सिर्फ कमीशन लेती है स्टार्टिंग में, ठीक है। सो ये बात हो गई कि यहाँ पर इस ए आर सी को रजिस्टर किया जाएगा किसके साथ में। सबसे पहली बात, उसको आर बी आई के साथ में रजिस्टर किया जाएगा, उसको आर बी आई को एप्लीकेशन देनी पड़ेगी। बट एलिजिबिलिटी क्या है, उसके पास में सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और वो सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन उसको सेक्शन नंबर थ्री के अंदर मिलेगा, बराबर है। तो उसके लिए रिक्वायरमेंट क्या है, उन्होंने बोला रिक्वायरमेंट है नेट ओन्ड फंड की, कि आपके नेट ओन्ड जो फंड है वो कितने होने चाहिए। तो उन्होंने कहा वन हंड्रेड करोड़ रुपीस, मतलब सौ करोड़ से ज़्यादा अगर आपके नेट ओन्ड फंड है तो ही आप ए आर सी बन पाओगे, तो ही आप आर सी बन पाओगे, वरना आप नहीं बन पाओगे, ठीक है। तो reserve bank time to time में इस फिगर को चेंज कर सकती है जो उसको सही लगे। अभी सौ करोड़ का ये फिगर चल रहा है। तो यहाँ पर अगर हम एक लिस्ट बनाएंगे पूरी प्रोसेस की, ठीक है, तो सेक्शन नंबर थ्री को आप यहाँ पर मेंशन करिए। सेक्शन नंबर थ्री बोल रहा है कि रजिस्ट्रेशन आपको देगा R B I, certificate of registration आपको इस सेक्शन के अंदर मिलेगा। नेट ओन्ड फंड आपके सौ करोड़ या सौ करोड़ से ज़्यादा होने चाहिए, ठीक है। हम यहाँ पर नोट्स बनाते जाएंगे, आगे चलते हैं। और क्या बोल रहा है वो, कंडीशंस क्या क्या है। पिछले तीन साल में थ्री प्रेसिडिंग फाइनेंशियल ईयर में आपका कोई भी लॉस नहीं होना चाहिए। Three financial years, preceding financial years में आपका कोई भी लॉस नहीं होना चाहिए। आपके पास में एडिक्वेट अरेंजमेंट्स होने चाहिए, तो adequate arrangements for realisation of financial asset. यार आप ए आर सी हो, आप बैंक के थ्रू काम कर रहे हो, आपके पास उन फाइनेंशियल असेट को रियलाइज करने के लिए अरेंजमेंट्स भी तो होने चाहिए ना, सीधी सी बात है, ठीक है। And shall be able to pay periodical returns and redeem and respective due dates on the investments made in the company by the qualified buyers. अब ये ए आर सी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने वाले कौन है? क्वालिफाइड बायर्स हैं। तो उन इन्वेस्टर्स को टाइम टू टाइम रिटर्न देने की भी तो उसकी औकात होनी चाहिए, तो उसके पास में वो वैसे अरेंजमेंट्स होने चाहिए। प्रोफेशनल एक्सपीरियंस चाहिए भैया, ठीक है। उसका कोई भी डायरेक्टर कॉन्विक्टेड नहीं होना चाहिए। उसका जो स्पॉन्सर है, जो बैंक है, वो भी एक फिट और एक प्रॉपर पर्सन होना चाहिए। जो भी आर बी आई के नॉर्म्स हैं वो ए आर सी को कंप्लाई करना पड़ेगा। जो भी कंडीशंस है वो भी उसको कंप्लाई करनी पड़ेगी गाइडलाइंस की, ठीक है। तो मेजर यहाँ पर नोट्स में हम क्या मेंशन कर सकते हैं, कंडीशंस के अंदर क्या क्या है। कंडीशंस के अंदर three financial years, previous financial years में लॉस बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बराबर है। प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होना चाहिए, कोई भी डायरेक्टर कॉन्विक्टेड नहीं होना चाहिए, उसका जो स्पॉन्सर है वो भी फिट पर्सन होना चाहिए, ठीक है। और जो आर बी आई के नॉर्म्स है, गाइडलाइंस है, रूल्स है, वो सब उसको फॉलो करना पड़ेगा। ये सब कंडीशंस, साथ में ये बेसिक क्राइटेरिया, ये सब फुलफिल होगा तो सेक्शन नंबर थ्री में आपको सी ओ आर मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन ए आर सी को इशू किया जाएगा, ठीक है। कौन करेगा? It must be noted that Reserve Bank may also prescribe any other conditions जो उसको सही लगे। अगर वो सेटिस्फाई नहीं होगी तो वो एप्लीकेशन को रिजेक्ट भी कर सकते हैं, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड वहां पर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। प्रायर अप्रूवल आर बी आई का चाहिए, हमको पता है किस चीज के लिए। आपको वंस you are registered आपको बाकी चीज़ों के लिए भी आर बी आई का प्रायर अप्रूवल लेना पड़ेगा। जैसे आप मैनेजमेंट में कुछ सब्सटेंशियल चेंज कर रहे हैं, जैसे आप अपॉइंटमेंट कर रहे हैं किसी डायरेक्टर का, मैनेजिंग डायरेक्टर का, सी ई ओ का, तो आपको आर बी आई की परमिशन लेनी पड़ेगी। आपका रजिस्टर्ड ऑफिस का लोकेशन चेंज हो रहा है, आर बी आई की परमिशन लेनी पड़ेगी। आप नाम चेंज कर रहे हो, आपको आर बी आई की परमिशन लेनी पड़ेगी। जो आर बी आई बोलेगा वो पत्थर की लकीर होगी और वही आपको मानना पड़ेगा, सीधी सी बात है, ठीक है। तो ये हुआ section number three. Section number three के हमारे नोट्स यहाँ पर हैं। सेक्शन नंबर थ्री में कंडीशंस हो गई है, बेसिक क्राइटेरिया हो गया है, और साथ में हम यहाँ पर और क्या मेंशन कर सकते हैं, हम मेंशन कर सकते हैं प्रायर अप्रूवल ऑफ आरबीआई, ठीक है। तो प्रायर आरबीआई अप्रूवल किस चीज़ के लिए, मैनेजमेंट चेंज के लिए, नेम चेंज के लिए और लोकेशन चेंज के लिए, इन तीनों के लिए आपको आरबीआई की परमिशन लगेगी। चलिए अब रजिस्ट्रेशन दिया गया है सेक्शन नंबर थ्री में, रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो सकता है, रजिस्ट्रेशन चला जा सकता है सेक्शन नंबर फोर के अंदर। कैंसिलेशन क्यों होगा भैया? उन्होंने बोला यार हमने आपको ए आर सी बनाया, ठीक है, ए आर सी बनाया और अब आपका बिजनेस ही आप नहीं कर रहे हो, cease to carry your business, तो बिजनेस अगर आपका चले गया यानी आप नहीं कर रहे हो तो ए आर सी हम आपको आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देंगे, ठीक है। आपका काम था क्वालिफाइड बायर से इन्वेस्टमेंट करवाना, अब आप इन्वेस्टमेंट उनसे करवा ही नहीं रहे हो, आप ना कोई इन्वेस्टमेंट रिसीव कर रहे हो ना आप होल्ड कर रहे हो क्यूबी से, आपका जो मेन सोल पर्पस था ए आर सी का वो पूरा ही नहीं हो रहा है, हम आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देंगे। आपने आर बी आई की कंडीशंस को फॉलो नहीं किया, आपका रजिस्ट्रेशन चले जाएगा, बराबर है। आपने सेक्शन नंबर थ्री की कंडीशंस को फॉलो नहीं किया, आपका रजिस्ट्रेशन चले जाएगा। आर बी आई के डायरेक्शंस को, आर बी आई ने बोला था अकाउंट्स मेंटेन करो, आपने नहीं करे। बुक्स ऑफ अकाउंट्स इंस्पेक्शन के लिए मांगे थे, रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स मांगे थे, नहीं दिए। प्रायर अप्रूवल आर बी आई की नहीं ली, नाम चेंज कर लिया, डायरेक्टर चेंज कर लिया, सब्सटेंशियल चेंज इन मैनेजमेंट हो गया, आर बी आई की प्रायर अप्रूवल नहीं ली, तो सब आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर चले जाएगा। तो आर बी आई अप्रूवल नहीं ली, कंडीशंस मैंने लिख दी है, डायरेक्शंस यहाँ पर आप स्लैश करके लिख सकते हैं। आपने अगर आर बी आई के नहीं माने, सेक्शन नंबर थ्री आपने नहीं माना, उसके अलावा और क्या है, आपने अकाउंट्स टाइम पर नहीं दिए, आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन नहीं किए, तो भी आपका अप्रूवल यहाँ से जा सकता है, यानी कि वो कैंसिलेशन यहाँ पर हो सकता है। बट कैंसिल करने के पहले यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एक यहाँ पर अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देनी पड़ेगी। क्या यहाँ पर कैंसिलेशन कर दिया तो यहाँ पर ए आर सी चुप रहेगा क्या? नहीं, वो अपील कर सकता है। किसको अपील कर सकता है? वो डायरेक्टली सेंट्रल गवर्नमेंट को अपील कर सकता है। कितने दिन में? थर्टी डेज के अंदर अंदर वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाएगा, ठीक है। उसे अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड भी दी जाएगी कि आप रिजेक्ट अगर कर रहे हो तीस दिन के अंदर मैं सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में जाके अपील कर सकता हूँ, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं, आप जाके अपील करिए। तो सेक्शन नंबर थ्री में रजिस्ट्रेशन दिया गया, फोर में इन रीजंस की वजह से आपका यहाँ पर अप्रूवल रजिस्ट्रेशन जा भी सकता है और आप अपील कर सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में। Interesting fact, जब इस ए आर सी का रजिस्ट्रेशन कैंसिल किया गया, ठीक है, तो इसके पास में क्वालिफाइड बायर का सौ करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट रखा हुआ था। तो जब तक ये सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट क्वालिफाइड बायर्स को वापस नहीं दे देता है उस पीरियड तक तो उसके पास में डीम्ड ए आर सी का रजिस्ट्रेशन रहेगा, बियॉन्ड that नहीं रहेगा, ठीक है। तो अगर दूसरों का पैसा रखा हुआ है उसके लिए, उस पैसे को लौटाने के लिए आप यस ए आर सी हो, वो पैसा आपने लौटा दिया तब आपका कैंसिलेशन यहाँ पर मान्य हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं सेक्शन नंबर फाइव की तरफ, जिसका यहाँ पर नाम है एक्विजिशन ऑफ राइट्स और इंटरेस्ट इन फाइनेंशियल असेट। अब ए आर सी का काम क्या था? ए आर सी का काम था कि बैंक के साथ में, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ में एक एग्रीमेंट करूं, बराबर है। एग्रीमेंट किस तरीके का एग्रीमेंट करेंगे कि जो फाइनेंशियल असेट है वो आप अब मुझे ट्रांसफर करो, बराबर है। उसके अगेंस्ट में मैं यहाँ पर डिबेंचर्स या सिक्योरिटीज यहाँ पर इशू करूंगा। तो ये जो एग्रीमेंट होता है वो एग्रीमेंट किसके लिए हो रहा है? राइट और इंटरेस्ट को अक्वायर करने के लिए इन that financial asset. तो सेक्शन नंबर फाइव बोलता है कि हमारे हिसाब से, सेक्शन नंबर फाइव के हिसाब से आपको यहाँ पर एक्विजिशन फाइनेंशियल असेट का होगा। कैसे होगा, let's see. तो ये सेक्शन बोलता है कि कोई भी ए आर सी, कोई भी ए आर सी अगर किसी फाइनेंशियल असेट को अक्वायर करना चाहती है तो वो बैंक से कर सकती है, ए आर सी कर सकती है। कैसे? वो एक एग्रीमेंट करेगी। एग्रीमेंट क्या करेगी कि आपका फाइनेंशियल असेट हमारी इस कंपनी को आप ट्रांसफ़र कर दो, मैं आगे उसके अगेंस्ट में डिबेंचर, बॉन्ड या कोई भी सिक्योरिटीज़ मैं यहाँ पर इश्यू करने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट या फिर जो भी एग्रीमेंट साइन होगा ना, उस पर जो स्टैम्प ड्यूटी लगेगी ना वो एग्जम्प्ट की गई है। क्या बोला उन्होंने कि कोई भी डॉक्यूमेंट जो बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बीच में यहाँ पर बन रहा है in favour of the A R C acquiring financial asset, उस पर्पस के लिए जो भी स्टैम्प ड्यूटी होगी उसको एग्जम्प्ट किया गया है। बट उन्होंने क्या बोला है कि ये जो सबसेक्शन है वो कहाँ अप्लाई नहीं होगा, where the acquisition of the financial asset by A R C is for the purpose other than A R और एस। उन्होंने बोला है ओनली फॉर the purpose, अगर आपका इस एक्विजिशन का पर्पस जो है वो सिर्फ रिकंस्ट्रक्शन का ही है, बराबर है, या फिर वो Securitisation का ही है, तो ही हम आपकी स्टैम्प ड्यूटी को यहाँ पर एग्जेम्प्ट करेंगे। अदर देन this purpose आपकी स्टैम्प ड्यूटी यहाँ पर एग्जेम्प्ट नहीं होगी, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखिए हुआ क्या है कि जो असेट है वो ट्रांसफर होके आ गया है ए आर सी के पास में। तो हकीकत में हुआ क्या, ट्रांसफर होने के बाद में सिर्फ नाम चेंज होना चाहिए ना। So on acquisition of financial asset, ठीक है, ए आर सी क्या करेगी, एक एप्लीकेशन देगी डी आर टी को या अपीलेट ट्रिब्यूनल को या किसी कोर्ट को for the substitution of its name in the pending suit. अब ये सब बातें क्या हो रही देखिए, थोड़ा ऊपर चलते हैं। ये मैंने आपको जानबूझ के बोला क्या कि अभी जो असेट है जो पहले बैंक के नाम पर था, अब वो किसके नाम पर रहेगा, ए आर सी के नाम पर रहेगा। तो ए आर सी जाएगी डी आर टी के पास में कि अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास में कि आपके पास में जो भी सूट्स वगैरह चल रहे हैं, पेंडिंग केसेस चल रहे हैं, उसमें बैंक का नाम हटा के अब आप मेरा नाम कर दीजिए। मतलब सर आप ये कहना चाह रहे हैं कि once the asset has been transferred, ठीक है, तो जितने भी राइट, टाइटल और इंटरेस्ट है उस फाइनेंशियल असेट के अंदर वो ए आर सी के पास में ट्रांसफर हो जाएंगे। यस, ए आर सी के पास में पूरा आर टी आई चले जाएगा, ठीक है। सो आर टी आई तो पूरा ट्रांसफर हो गया। अब यहाँ पर हकीकत में पहले बैंक जो था वो लेंडर था, बट जैसे ही ये असेट ट्रांसफर होकर ए आर सी के पास में जाता है, ये ए आर सी अपने आप में डीम्ड लेंडर बन जाता है, ठीक है, ये बात लिखा हुआ है। In case where bank or F I is lender in relation to any financial asset, अब be deemed to be the lender and rights of such bank financial institution shall vest in such company. तो सारे आर टी आई वेस्ट होगा अब ए आर सी के पास में, ए आर सी हमारा यहाँ पर डीम्ड लेंडर बन जाएगा। दो पॉइंट क्लियर हो गए। जितने भी लीगल डॉक्यूमेंट चल रहे हैं सब जगह नाम किसका आ जाएगा, ए आर सी का आ जाएगा। जो केसेस ऑलरेडी चल रहे हैं, सूट्स पेंडिंग है, अपील है, वो सब not prohibited, मतलब वो कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, उनको कोई दिक्कत की बात नहीं है, एज it is चलते रहेंगे। बस उसको डी आर टी को यहाँ पर यानी कि डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल को, अपीलेट ट्रिब्यूनल को एक एप्लीकेशन करनी पड़ेगी कि हमारा नाम चेंज कर दो यार सब जगह से, ठीक है। तो ये चार चीज़ें यहाँ पर हो गई। अब सेक्शन नंबर फाइव ए क्या बोलता है? फाइव ए बोलता है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। उसका ये कहना है कि A R C may file an application to appellate tribunal over any of such D R Ts before which cases are pending. तो डी आर टी को या ए टी को वो एप्लीकेशन देगा। ए टी क्या करेगा, एक ऑर्डर पास करेगा कि सारे पेंडिंग केसेस जो है to any one of the D R Ts, order pass shall be binding on all the D R Ts, any recovery certificate issued shall be executed. अब देखिए हो क्या रहा है, मैं आपको स्टोरी समझाता हूँ। देखिए हो क्या रहा है, कहानी ये है कि असेट ये है, ये असेट आया है ए आर सी के पास में, ये असेट था पहले बैंक्स के पास में। हो सकता है ये जो असेट है ये तीन सिक्योर्ड बैंक्स के अगेंस्ट में यहाँ पर रजिस्टर्ड है और इसमें एक से ज़्यादा बैंक या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस इन्वॉल्व है, ठीक है। तो हर बैंक ने, हर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने इसका पैसा रिकवर करने के लिए अलग अलग डी आर टीज़ को, ठीक है, जहाँ जहाँ जिस रीजन में वो एप्लीकेबल थे, डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल को एप्लीकेशन दे रखी थी। जब इस ए आर सी के पास में फाइनली ये असेट ट्रांसफर हुआ तो ये ए आर सी बोला यार तीन तीन जगह तीन तीन डी आर टी के पास में ये एप्लीकेशन पड़ा हुआ है, इन तीन को कंबाइन करके किसी एक को दे दो ना। तो क्या ए आर सी ऐसा बोल सकता है? यस। तो ए आर सी जाएगा अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास में उसको बोलेगा यार इन तीन को मर्ज करके किसी एक जगह डाल दो ना, तो अपीलेट ट्रिब्यूनल किसी एक डी आर टी को यहाँ पर बोलेगा कि जितने भी पेंडिंग एप्लीकेशंस हैं वो सिर्फ एक डी आर टी के पास में चले जाएगा और वो डी आर टी को वो ऑर्डर मानना पड़ेगा और फिर वो डी आर टी एक रिकवरी सर्टिफिकेट इशू कर सकता है सिर्फ एक जगह से। बस सिंपल सी बात है। तो अगर एक से ज़्यादा बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के नाम पर वो सिक्योर्ड डेट इशू किया गया था of more than one bank of financial institution, उनकी रिकवरी के लिए सबने अलग अलग टू और मोर डी आर टी को दे रखा है, तो ए आर सी एप्लीकेशन देगा ए टी को, वो बोलेगा कि यार जितने भी ट्रांसफर कर दो पेंडिंग केसेस है एप्लीकेशन को to one of the D R Ts, तो वो यहाँ पर अपीलेट ट्रिब्यूनल वो काम कर देगा। ठीक है, तो ये वो हमारा सेक्शन नंबर फाइव कि यहाँ पर यस कोई भी बैंक सेक्शन नंबर फाइव के अंदर यहाँ पर एग्रीमेंट के साथ में किसी भी असेट को अक्वायर कर सकता है, उसके राइट्स को, उसके इंटरेस्ट को अक्वायर कर सकता है। उस डॉक्यूमेंट पर जो भी स्टैम्प ड्यूटी लगेगी वो स्टैम्प ड्यूटी आपकी एग्जम्प्ट होगी, बट वो सिर्फ रिकंस्ट्रक्शन और Securitisation के पर्पस के लिए ही होना चाहिए वो जो एक्विजिशन हो रहा है। अगर और किसी दूसरे पर्पस के लिए होगा तो स्टैम्प ड्यूटी यहाँ पर एग्जम्प्ट नहीं की जाएगी। ठीक है, सिक्स क्या बोल रहा है? सिक्स बोल रहा है कि नोटिस देना पड़ेगा भैया। किसको नोटिस देना पड़ेगा? ऑब्लिगर को। क्या कि discharge of obligation of such obligor. अभी ऑब्लिगर कौन है भैया ये तो बताओ जरा। देखिए देखिए यहाँ पर कौन कौन पार्टीज थी, हमने एग्जांपल लिया था लास्ट में कि ये बंदा है सीजे, इसने यहाँ पर अपना फाइनेंशियल असेट दिया है बैंक को, बैंक ने इसको यहाँ पर फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया है, बराबर है। ये जो असेट इसने बैंक को ट्रांसफ़र किया है, बैंक ने वो असेट ट्रांसफ़र कर दिया है ए आर सी को, राइट। इसके बदले में क्या हुआ है, ए आर सी ने इसको यहाँ पर कैश ट्रांसफ़र कर दिया है जितने का लोन था, और इस असेट के ऊपर इसने क्यूबीज को यहाँ पर सिक्योरिटी रिसीट्स इशू करी है, इसके बदले क्यूबी ने इसको यहाँ पर कैश ट्रांसफ़र किया है जो इसने आगे किया है। इस तरीके से बैंक के पास में वो पैसा पहुँच गया है जो उसने फाइनेंशियल असिस्टेंस के नाम पर दिया था। अब देखिए यहाँ पर ये जो पर्सन है इसको पैसा देना है तो ये ऑब्लिगर हुआ, इसको पैसा देना था बैंक को, बट हकीकत में अब उसको पैसा किसको देना है, ए आर सी को, बैंक को पैसा नहीं देना है। तो वो बोल रहे हैं कि बैंक को एक ऑब्लिगर को नोटिस देना पड़ेगा, notice of acquisition of financial asset, कि ये जो फाइनेंशियल असेट है आपका अब ये इस ए आर सी के पास में चले गया है, तो जो भी पैसा आपको देना है, पेमेंट करना है, आप ए आर सी को करो, आप मुझे मत करना। और अगर उसने नोटिस नहीं दिया, उससे पहले कुछ पैसा अगर बैंक के पास में आ गया है तो बैंक उस पैसे को एज ए ट्रस्टी होल्ड करेगी, क्योंकि वो पैसा ए आर सी का है। ठीक है, तो इस सेक्शन नंबर सिक्स छोटी सी बात कर रहा था। अब इसके बाद आते हैं हम सेक्शन नंबर नाइन के ऊपर। सेक्शन नंबर नाइन बोल रहा है कि क्या क्या तरीके हैं रिकंस्ट्रक्शन करने के, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनेंशियल असेट हम ऑलरेडी देख के आ चुके हैं। सबसे पहले मैनेजमेंट को चेंज करने की कोशिश करो और उसको टेक ओवर कर लो, अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बिठाएगी यहाँ पर कौन, ए आर सी, और उसको मैनेज करने की कोशिश करेगी।
जो बैंक यहाँ पर पैसे नहीं ले पा रहा था, ए आर सी अब पैसे लेगी। कैसे लेगी? उसने कहा यार बिल्डिंग जो आपकी है ना, जो आपने फाइनेंशियल असेट बना के रखा है, उसमें तीन फ्लोर है, एक काम करो इस फ्लोर को हम लीज पे चढ़ा देते हैं और इससे जो हमें रेंट आएगा ना उससे हमारी ई एम आई पे हो जाएगी, ठीक है। तो वो लीज पे चढ़ा सकते हैं प्रॉपर्टी को। कौन सी प्रॉपर्टी? जो यहाँ पर फाइनेंशियल असेट है उसको। और क्या कर सकते हैं, दस साल का था उसको एक्सटेंड करके पंद्रह साल कर दो यार, आपकी ई एम आई कम होगी। तो इसे हम कहते हैं रीशेड्यूलिंग ऑफ डेट रीपेमेंट। चौथा तरीका क्या है, वन टाइम सेटलमेंट करो, ड्यूज को सेटलमेंट कर दो, सिक्योर्ड असेट को फिर पजेस कर लो, मतलब अब लेना ही पड़ेगा, अब कुछ काम हो ही नहीं रहा है, ठीक है। और क्या कर सकते हैं हम, इन्फोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट कर सकते हैं, फाइनली ई एस आई जो सेक्शन नंबर थर्टीन के अंदर है वो भी हम कर सकते हैं। और जो डेट है उसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं शेयर्स के अंदर, यानी कि आपकी कंपनी में अब हम शेयर्स खरीद लेंगे और हम यहाँ पर काम करेंगे और पैसा यहाँ से निकालेंगे। इतने तरीके हैं सेक्शन नंबर नाइन के अंदर, जिसको बोला गया है measures for asset reconstruction. Section number nine यहाँ पर खत्म होता है। सेक्शन नंबर टेन बात करता है ए आर सी के और क्या फंक्शन है इसके अलावा। अब नाइन के बाद में चिंदी चिंदी सेक्शन है छोटे छोटे, उनको हम देखते हैं। सेक्शन नंबर टेन बोल रहा है यार ए आर सी और भी दूसरे काम करता है। क्या काम करता है देखिए, अब जरा आप बीच में देखिए, ए आर सी बीच में आ गया है, ठीक है। कहाँ बीच में आ गया है? यहाँ बैंक था, यहाँ ए आर सी है और यहाँ पर हमारा क्यू बी है, ठीक है। तो क्यू बी यानी कि इन्वेस्टर्स, जिन्होंने इन्वेस्ट किया है, किसको दिया है पैसा? हमारे ए आर सी को दिया है। क्यों? क्योंकि ए आर सी ने इनको यहाँ पर डेट, डिबेंचर्स, सिक्योरिटीज़ के नाम पर कुछ इशू करके यहाँ पर रिसीट्स दी है। ए आर सी क्या कर रहा है? ये बैंक के बिहाफ पर काम कर रहा है, ठीक है। बैंक को जो पैसा रिकवर करना था वो ए आर सी कर रहा है। तो ए आर सी एक तरीके से एजेंट का काम कर रहा है, बराबर है। किसका एजेंट है वो? बैंक का एजेंट है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का एजेंट है। अच्छा, और क्या कर रहा है वो? जो असेट है, जो फाइनेंशियल असेट उसके पास में है, वो उसको मैनेज करने की कोशिश कर रहा है, बराबर है। उससे पैसे निकाल रहा है, रिकंस्ट्रक्ट कर रहा है, तो वो मैनेजर का काम भी कर रहा है। और क्या कर रहा है वो? मैनेजर होने के साथ साथ में वो पैसा भी रिकवर कर रहा है, इसलिए वो रिसीवर का काम भी कर रहा है, ठीक है। तो वो यहाँ पर एजेंट भी है, मैनेजर भी है और रिसीवर भी है। तो इसीलिए वो किसी भी तरीके से यहाँ पर मार खा खा के वो काम कर रहा है। तो आपका यहाँ पर जो एब्रीवेशन हो जाएगा वो हो जाएगा M A R, manager, agent and receiver, M A R. तो वो एजेंट भी है, मैनेजर भी है, रिसीवर भी है, ठीक है। तो वो कोर्ट यहाँ पर बीच में आती नहीं है, सारा काम ए आर सी यहाँ पर संभाल लेता है। तो ए आर सी के मन में जो आएगा वो करेगा क्या? नहीं, आर बी आई की गाइडलाइन के हिसाब से उसे काम करना है। देखिए क्या लिखा हुआ उन्होंने यहाँ पर कि वो किसी भी पर्सन को अपॉइंट कर सकता है सिक्योर्ड असेट को मैनेज करने के लिए, उसका पोजीशन लेने के लिए, और कोई भी फी वो वहां पर तय कर सकता है, म्यूचुअली अग्रीड जो भी है। एक्सेप्शन क्या है कि no A R C shall act as a manager if acting as such gives rise to any pecuniary liability. अगर कोई यहाँ पर पिक्यूनरी लायबिलिटी यानी कि मॉनेटरी लायबिलिटी अगर कोई आती है तो फिर उसे वो काम नहीं करना है। चलिए और क्या हो सकता है, इन्होंने क्या बोला है, उन्होंने बोला है यार कि आप ए आर सी हो, आप एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी हो, रिकंस्ट्रक्शन कंपनी हो, Securitisation कंपनी हो, आपका काम ही क्या है, आपका बिजनेस सिर्फ यही है कि आप यहाँ पर Securitisation करो और एसेट का रिकंस्ट्रक्शन करो, इसके अलावा आप और कोई दूसरा बिजनेस नहीं कर सकते हो, ठीक है। अगर आप पहले कर रहे थे before the commencement of this act, तो आपको उन बिजनेस को रोकना पड़ेगा, ठीक है। For the purpose of this section A R C does not include its subsidiary. तो अगर ए आर सी को कोई सब्सिडरी कोई दूसरा बिजनेस कर रही है तो क्या वो कर सकती है? वो कर सकती है, सब्सिडरी की हम यहाँ पर बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ओके। अब बात आती है सेक्शन नंबर इलेवन की, सेक्शन नंबर ट्वेल्व की। बारह तक हमें यहाँ पर बात करना है, ठीक है। बारह क्या बोल रहा है, पहले वो आर बी आई के बारे में बात करता है, तो हम ग्यारह की बात करते हैं। ग्यारह बोल रहा है कि यहाँ पर डिस्प्यूट्स का रिजोल्यूशन कैसे किया जाएगा। तो कोई भी Securitisation से रिलेटेड या पर रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनेंशियल असेट से रिलेटेड कोई भी अगर यहाँ पर इशू सामने आता है, या फिर non payment of any amount due including interest, अगर कोई भी Securitisation, आर एफ ए या फिर नॉन पेमेंट, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नॉन पेमेंट, इन सब से रिलेटेड अगर कोई भी इशू आता है बिटवीन, अमंग हुम, अमंग्स लिखा है, अमंग हुम बैंक, ये लोग भी आपस में लड़ सकते हैं ना यार, bank, financial institution, A R C और क्यू बी, मतलब अगर इन तीनों के बीच में भी अगर कोई पंगा होता है तो उसको कैसे रिजॉल्व किया जाएगा। That shall be settled by conciliation और arbitration as provided by Arbitration and Conciliation Act. ये हम ऑलरेडी देख के आए हैं, आपने फाउंडेशन लेवल पर ये पढ़ा होगा, ठीक है। ए सी ए एक्ट यानी कि क्या बोलना चाह रहे हैं कि हम कोर्ट के पास नहीं जाएंगे, कोर्ट यहाँ बीच में आएगा ही नहीं। जो भी इन लोगों के बीच में अगर कोई लफड़ा होता भी है तो आर्बिट्रेशन के साथ में या कंसिलिएशन के साथ में, नेगोशिएशन के साथ में काम किया जाएगा अंडर this act, ऐसा सेक्शन नंबर इलेवन बोलता है। Now finally हम सेक्शन नंबर ट्वेल्व के बारे में बात करते हैं और इस वीडियो को एंड करते हैं। ट्वेल्व के अंदर ट्वेल्व है, ट्वेल्व ए है, ट्वेल्व बी है। ये हम समझते हैं कि आखिरकार ट्वेल्व बोल क्या रहा है। ट्वेल्व बोल रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास में सारी पावर है, सबका बाप है वो। रिजर्व बैंक क्या कर सकता है, let's see. अब देखिए इन्होंने बोला है कि आर बी आई को हमने पूरी पावर दे रखी है। आर बी आई यहाँ पर डायरेक्शंस इशू कर सकती है, पॉलिसी बना सकती है, जो भी उसको सही लगे वो वैसा कर सकती है। अगर उसको लगता है कि कोई भी मैटर है इनकम से रिलेटेड, इनकम कैसे रिकॉग्नाइज करना है, प्रोविजंस बनाना है बैड एंड डाउटफुल डेट्स के लिए, सी ए आर जो रेशियो होता है कैपिटल एडिक्वेसी उसके लिए, तो वो कुछ भी किसी भी तरीके की पॉलिसी और डायरेक्शन दे सकती है। कौन? आर बी आई, ठीक है। इसके अलावा आर बी आई क्या करेगी, आर बी आई और तरीके बोल सकती है कि आप सिर्फ इसी तरीके का फाइनेंशियल असेट आप यहाँ पर अक्वायर कर सकते हो, टाइप ऑफ फाइनेंशियल असेट, अरे वैल्यू ऑफ फाइनेंशियल असेट भी वो यहाँ पर मेंशन कर सकता है, फ़ी कितना चार्ज करना है वो बता सकता है, सिक्योरिटी रिसीट को कैसे ट्रांसफ़र करना है उसका प्रोसीजर क्या रहेगा वो भी वो आर बी आई यहाँ पर बता सकता है। इसके अलावा ट्वेल्व ए बोलता है कि आर बी आई किसी भी तरीके का स्टेटमेंट और इन्फॉर्मेशन मांग सकती है और सब लोगों को देना पड़ेगा चुपचाप। वो ऑडिट भी करवा सकता है, और वो इंस्पेक्शन के लिए भी किसी को बोल सकता है। सबको असिस्टेंस और कोऑपरेशन वहाँ पर आरबीआई को देना पड़ेगा। आरबीआई को लगता है कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ चल रहा है तो वो किसी भी चेयरमैन को रिमूव कर सकते हैं और एडिशनल डायरेक्टर्स को वो यहाँ पर अपॉइंट कर सकते हैं। किसी भी ऑफिसर को वो ऑन बोर्ड आरबीआई यहाँ पर रख सकती है फॉर फर्दर इंस्पेक्शन, ठीक है। बट कोई भी रिमूवल का यहाँ पर ऑर्डर दिया जाएगा तो उससे पहले अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड उसको दी जाएगी, ठीक है। इतना ही नहीं, यहाँ पर हर डायरेक्टर को, हर ऑफिसर को सारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो भी चीज़ें मांगी जा रही है वो सब उसको प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये सेक्शन नंबर ट्वेल्व तक हमने यहाँ पर बात करी। सेक्शन नंबर थ्री की अगर हम बात करें, सबसे पहले सेक्शन नंबर थ्री में हमने देखा कि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आरबीआई देगा, उसको प्रायर अप्रूवल देगा आरबीआई हर चीज़ का, नेम, मैनेजमेंट, लोकेशन जो भी चेंज करना है आरबीआई का प्रायर अप्रूवल लो, ये कंडीशन फुलफिल करो तो ही आप एआरसी बन पाओगे। नेट ओन्ड फंड सौ करोड़ से ऊपर चाहिए, पिछले तीन साल में कोई लॉस नहीं चाहिए, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होना चाहिए, डायरेक्टर कॉन्विक्टेड नहीं होना चाहिए, स्पॉन्सर आपका फिट होना चाहिए और आरबीआई के नॉर्म्स, रूल्स एंड रेगुलेशंस को आपको फॉलो करना पड़ेगा। आपका ये जो रजिस्ट्रेशन है उसको हम कैंसिल कर सकते हैं अगर आपने चीज़ें यहाँ पर नहीं मानी तो। बिजनेस आप नहीं कर रहे हो, क्यूआईबी से आप कोई भी अब इन्वेस्टमेंट्स होल्ड नहीं कर रहे हो, आरबीआई की कंडीशंस और डायरेक्शन को फॉलो नहीं कर रहे हो, आरबीआई से आपने प्रायर अप्रूवल नहीं लिया है, accounts book books of accounts आप प्रोवाइड नहीं कर रहे हो, तो आपका यहाँ पर कैंसिलेशन कर दिया जाएगा रजिस्ट्रेशन का। अपील करना है करिए तीस दिन के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट को, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बट हम आपका कैंसिल कर सकते हैं। क्या यहाँ पर फाइनेंशियल असेट को अक्वायर किया जा सकता है under section five? Yes. Through an agreement? Yes. Stamp duty लगेगी? नहीं लगेगी, बिल्कुल भी नहीं लगेगी, ठीक है। क्या होगा, असेट ट्रांसफर हो गया। अब बाय डिफॉल्ट डीम्ड लेंडर कौन बन गया? एआरसी बन गया है। सारे लीगल प्रोसीडिंग्स केसेस जो चल रहे हैं वो चलते रहेंगे, चलते रहेंगे। क्या यहाँ पे जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स है जो पहले चल रहे थे वो सब चलते रहेंगे, डीड्स वगैरह सब एज it is रहेंगी? यस। तो होगा क्या, सब्स्टिट्यूशन ऑफ नाम हो जाएगा, एआरसी का नाम आ जाएगा अब बैंक की जगह। उसके लिए अगर दो तीन बैंक के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस इन्वॉल्व है तो यहाँ पर एआरसी बोल सकता है एपेलेट ट्रिब्यूनल को कि तीन डीआरटी यहाँ पर इन्वॉल्व है, किसी एक डीआरटी को यहाँ पर असाइन कर दो, तो वहां पर एपेलेट ट्रिब्यूनल वैसा कर सकता है अंडर सेक्शन फाइव ए, ये भी हम देखकर आ चुके हैं, ठीक है। सिक्स बोल रहा है कि नोटिस दे दो यार, सीजे को बोल दो कि अब आपको पैसा एआरसी को देना है, हमें नहीं देना है, हमारे पास आ भी गया, हम एज ए ट्रस्टी यहाँ पर संभाल लेंगे। मेजर्स हमने इतने सब तरीके यहाँ पर सीख लिए हैं। सेक्शन नंबर ग्यारह में हमने देख लिया अदर फंक्शंस में मार है, as a manager, as an agent and as a receiver काम करता है कौन, A R C. And at last section number twelve ताकत रखता है कि आरबीआई सब कुछ यहाँ पर करेगा, ठीक है दोस्तों। तो सेक्शन नंबर थ्री से सेक्शन नंबर ट्वेल्व के हमने Securitisation और हमने आरएफए यानी कि हमने रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंस के लिए हमने यहाँ पर बात कर ली है, फाइनेंशियल असिस्टेंस नहीं, फाइनेंशियल असेट का रिकंस्ट्रक्शन के लिए हमने यहाँ पर सारे सेक्शन देख लिए हैं।
आने वाले वीडियो में क्या होगा, इन्फोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट यानी कि ई एस I, जो थर्ड पार्ट है इस पूरे चैप्टर का, वो section number thirteen to nineteen तक ये कहानी चलेगी। उसके बाद में अपील्स की कहानी है, छोटे छोटे सेक्शंस है, वो भी हम वहाँ पर कवर करेंगे। सो इस वीडियो के लिए इतना ही। दूसरा वीडियो था दोस्तों ये sarfaesi का, sarfaesi का तीसरा वीडियो और मैक्सिमम फोर्थ वीडियो में हम इस चैप्टर को फिनिश कर देंगे। पुराने सारे एक्ट्स भी हमने चार चार पाँच पाँच वीडियो में खत्म करे हैं, मैक्सिमम सिक्स वीडियोस में। तो आप जो भी एक्ट पढ़ना चाहे Economic Laws के अंदर इस पूरी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे होंगे, आप समरी नोट्स बना रहे होंगे और आपको ये हेल्प कर रहे होंगे for your examination. So thank you for watching the video.